इस वक्त हम सिरसा के शहीद भगत सिंह स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में खड़े हैं। जिस तरह से भारत ने ओलंपिक्स में इस बार tokyo olympics 2020 में प्रदर्शन किया है, उसके बाद बच्चों की और नौजवानों की खेल में रुचि कुछ ज़्यादा ही बढ़ गई है, जिसके चलते यहाँ पर सिरसा में खेल कुंभ का आयोजन करवाया गया है। जिस तरह से आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि, अ, तमाम यहाँ पर बच्चे जो हैं वो अलग-अलग प्रतियोगिताओं में भाग ले रहे हैं और जो आयोजन कर रहे हैं वो भी काफ़ी जोश और जुनून में बढ़े हैं। और क्योंकि जिस तरह से tokyo olympics के बाद यहाँ पर सबका, अ, जो है खेल के प्रति रुचि बढ़ गई है, किस तरह का आयोजन किया गया आज
बहुत बढ़िया सर, एथलेटिक्स के, अ, चल रहे हैं। अभी पहला इवेंट है जो दस हज़ार मीटर हो रहा है और काफ़ी एथलीट आए हैं और काफ़ी जोश है ओलंपिक को देख के और काफ़ी प्रतिभागी आए हैं और उम्मीद है कि ऐसे चलता रहे तो हम नेक्स्ट जो दो हज़ार चौबीस के अंदर जो ओलंपिक होना है हमारे ही मेडल आएंगे। मैं यही आशा करता हूँ।
और ये किस तरह की प्र-, प्रतियोगिता है, क्या नाम दिया गया है, कौन-कौन से खेल हैं, क्या इनाम है?
ये इसके अंदर सभी खेल हैं सर, अ, सत्रह गेम हैं इसके अंदर और जो हमारे इधर हो रहे हैं ये एथलेटिक्स के हैं, वॉलीबॉल हैं, खो खो है, कबड्डी है, बास्केटबॉल है और, अ, बॉक्सिंग है, जूडो है, कई जो गेम है। और हमारे जो एथलेटिक्स के अभी ये ट्रैक पर बात हो रही है हमारी, तो मैं जो अभी बात कर रहे हैं इवेंटों की, तो इनके अंदर हमारे आज पहला इवेंट है दस हज़ार मीटर हो रहा है, उसके बाद में अभी डिस्कस भी हो रही है, उसके बाद में हमारा हैमर होगा, उसके बाद में, अ, हंड्रेड मीटर होगी और उसके बाद में हाई जंप भी इधर बराबर चल रहा है और लॉन्ग जंप भी चल रहा है। तो यहाँ काफ़ी जोश है बच्चों का।
हर साल ही इस तरह का आयोजन किया जाता है?
नहीं सर, ये, अ, दूसरी बार हो रहा है। पहले, अ, इसका नाम और था, अब खेल इंडिया रखा गया है क्योंकि ओलंपिक के बाद में ये जो चीज़ आई है। तो बहुत बढ़िया है, स्कीम है और बच्चे भी काफ़ी भाग ले रहे हैं जोश जोश से। तो काफ़ी बच्चों के अंदर जोश है कि ओलंपिक को देखकर कि हमारा भी मेडल है, हम भी कुछ करें। बाकी टाइम लगेगा सर।
चलिए, तो, अ, कुछ, अ, यहाँ पर जो प्र-, प्रतिभागी हैं, बच्चे हैं जो खेल में भाग लेने आए हैं, उनसे भी बात करेंगे। तो, अ, खेलने के लिए आए हो यहाँ पर?
हाँ जी।
कौन से गेम में पार्ट ले रहे हो?
आठ किलोमीटर।
आठ किलोमीटर रेस में। तो ओलंपिक्स में जाने का सपना है?
हाँ जी। सोच तो रहे हैं,
सोच रहे हो, अगर सोचेंगे तभी जा पाएंगे। आप?
तभी जाएंगे।
पंद्रह सौ जी।
हाँ जी, पंद्रह में।
पंद्रह सौ जी। हाँ जी।
और क्या, क्या सपने आगे जाके?
आर्मी में जी।
आर्मी में जाना चाहते हैं।
हाँ जी।
तो यहाँ पर हर साल, अ, प्रतियोगिता में भाग लेते हो?
नहीं जी, फर्स्ट है जी।
फर्स्ट टाइम आए हो।
हाँ जी।
तो जिस तरह से यहाँ पर देखेंगे कि बच्चों में जोश है, और अगर उस तरफ आपको लिए चलें दिखाएं तो, अ, काफ़ी सारी और भी, और भी यहाँ पर, अ, प्रतियोगिताएं, अ, चल रही हैं, अ, जिनकी तरफ हम आपको दिखाना चाहेंगे। और ये सिर्फ एक एथलीट्स का माहौल ही नहीं है, और ओलंपिक्स टोक्यो दो हज़ार बीस के बाद, अ, काफ़ी सारे जो, अ, बच्चे हैं उनका और भी खेलों में यहाँ पर, अ, जो रुचि है वो जागी है। यहाँ पर जिस तरह से आप देखेंगे कि तैयारी की जा रही है, किस तरह का ये क्या क्या प्रतियोगिता चल रही है?
ये खेल कुंभ खेल कुंभ है एक तरह से, जो बच्चों को प्रोत्साहित करने के लिए है ये। और ये जो प्रतियोगिता जो हर खेल डिस्ट्रिक्ट में हो रही है, अपने Haryana हर डिस्ट्रिक्ट में हो रही है। और जो बच्चे फर्स्ट सेकेंड आएंगे या क्वालिफाई करेंगे उसके बेस पे इनको फरीदाबाद में एथलेटिक्स चैम्पियनशिप सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस को हो रही है, मेजर ध्यानचंद जी के उपलक्ष्य में। वहाँ पे तो वहाँ पे बच्चों को पुरस्कृत भी किया जाएगा। पाँच हज़ार फर्स्ट पे है और सेकेंड पे तीन हज़ार है और थर्ड पे दो हज़ार रुपये है।
तो जिस तरह से इनाम भी दिया जाएगा और स्टेट चैंपियनशिप के लिए यहाँ पर क्वालिफाई भी किया जाएगा, जो फरीदाबाद में अब से कुछ ही दिनों बाद खेली जानी है। लगभग 28 तारीख के आसपास ये प्रतियोगिता खेली जाएगी, जिसके लिए तैयारियां शुरू कर रही है और ये नींव है आगे जाने के लिए। यहीं से ही भारतीय ओलंपिक्स खिलाड़ी आगे जो है पहुंचेंगे। और ये देखिए जिस तरह से बच्चे प्रयास कर रहे हैं और ये तैयारी है, ये बेस है, ये नींव है इनकी। अगर यहाँ से तैयारी करेंगे तो आगे जाके भारत का नाम विदेशों में भी रोशन करेंगे। कैमरामैन पंकज शर्मा के साथ चिराग सिरसा, SunniceNews।